तो दोस्तों, आज दो तीन मुद्दे ध्यान में थे बात करने के लिए, है ना? और लेकिन हुआ ये कि मैं पिछले दो तीन दिनों से जो है कुछ कुछ टॉपिक्स जो हैं वो बार बार नज़रों के सामने से गुजर रहे थे। तो मैंने कहा कि इसी पर जो है क्यों ना बात किया जाए। और काफ़ी इंटरेस्टिंग घटनाक्रम है है ना? और मुझे लगता है कि आपको भी इंटरेस्ट आएगा इसमें। आ, देखते हैं। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है कि अभी हाल में जो है वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक बड़ा उन्होंने खुलासा किया है, बहुत बड़ी स्टोरी उन्होंने की है कि भारत की सरकार जो है वो जो अमेरिका का जो प्रेडेटर M Q nine drone है, जो कि बहुत ही ऊँची बहुत ही ऊंचाई पर उड़ता है और बहुत लंबी दूरी तक जो है उसकी उड़ान हो सकती है। एच ए एल ई कहते हैं उसको high altitude long endurance drone तो दुनिया में सबसे प्रसिद्ध है और ईरान के जो सोलेमनी का जो है निशाना बनाया गया था उनको डोनाल्ड ट्रंप के प्रशासन के दौरान, वो भी इसी तरह के ड्रोन से किया गया था। तो काफ़ी विश्व प्रसिद्ध ये ड्रोन है और, लेकिन इसमें मज़े की बात यह है, जो कहानी शुरू होती है वो इस प्रकार से होती है कि डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन ने ही जो है इस, इसकी जो है भारत को बेचने की मंजूरी दे दी थी। वो मतलब उस समय जो है ये क्लियर हो गया था कि अगर भारत चाहेगा तो इसको खरीद सकते हैं और अमेरिका प्रशासन को इसमें कोई आपत्ति नहीं होगी, वो इसको अप्रूव कर देगा। और आर्म्ड ड्रोन्स जो हैं मतलब जो हथियारबंद हैं, सिर्फ़ रिकॉनेसेंस या स्पाइंग के लिए नहीं, आर्म्ड ड्रोन्स की जो है बात हो गई थी उस समय। लेकिन भारत जो है उस पर सोचता रहा सोचता रहा, उस प्रपोजल पर जो है बैठा रहा बैठा रहा। अब जा कर के जो है लगता है कि अभी संभवतः जो एक यात्रा प्रस्तावित है प्रधानमंत्री मोदी की जो अमेरिका में मई या जून में तो हो सकता है कि उस समय जो है ये डील फाइनल हो। अब इसमें जो बात है, जो कहानी, जो इसका जो इंटरेस्टिंग जो पक्ष है वो ये है कि सत्रह में ही जो है इसको अप्रूव कर दिया गया था अमेरिका की तरफ़ से कि आप चाहें तो हम इसको आपको बेचने को तैयार हैं। लेकिन तब जो है भारत सरकार बैठी रही उस प्रस्ताव पर और सोचती रही कि इस डील को और बेहतर कैसे बनाएँ, है ना। तो ये ये जो कहानी है ये भी बता बताती है कि आप कैसे किसी एक साधारण डील को भी आप बेहतर बता, बना सकते हैं, अपने फ़ायदे में कैसे आप मैक्सिमम उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, वो भी एक इससे इसका एक पक्ष है। और वही चीज़ मेरे को लगता है कि इस कहानी को इंटरेस्टिंग बनाती है और मुझे ऐसा लगा कि मतलब इसको कहानी आपको सुनाना चाहिए। तो सत्रह में जो हुआ हुआ हुआ, उसके बाद में फिर 2020 में जो है चीन के साथ तनाव बढ़ गया और भारत को जो है बहुत ज़्यादा इसकी आवश्यकता महसूस हुई कि जो है चीन और पाकिस्तान दोनों अगर आक्रामक हो जाते हैं तो भारत के लिए बड़ी दिक्कत होगी। और हालाँकि उस समय जो है रूस के साथ एस फोर हंड्रेड का डील हो गया था, लेकिन उनकी, उनका जो है आवागमन अभी मतलब उनका जो आगमन है अभी नहीं, शुरू नहीं हुआ था। तो ये एक बात हो गई। उसके अलावा जो है भारत को भी समझ में आ रहा था कि उनके जो फाइटर स्क्वाड्रन्स हैं, जो लड़ाकू जहाज़ की जो संख्या है वो भी कम है। मिग ट्वेंटी वन थे हमारे पास जो कि उतने उतने भरोसेमंद नहीं थे। तो काफ़ी, और सबसे बड़ी बात है कि इंटेलिजेंस की जो है कमी जो है वो किस प्रकार से जो है आप चाइनीज़ और पाकिस्तानी एयर स्पेस पर जो है आप अच्छी तरह नज़र रख सकें। और इसके अलावा जो है इंडियन ओशन रीजन में भी जो चीनी मूवमेंट है सबमरीन्स का, या और किसी ऐसे व्हीकल्स, और किसी ऐसे माने जहाज़ों का या छोटे बड़े नावों का, उसको भी मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी था कि हो क्या रहा है। तो इसके लिए जो है फिर, जो है फिर से जो है इस पर विचार शुरू हुआ कि अगर अमेरिका की तरफ से प्रस्ताव था तो इस पर क्यों ना मतलब विचार किया जाए। लेकिन फिर भी जो है वो डील में मज़ा नहीं आ रहा होगा सरकार को, ऐसा मतलब समझ में आता है। मतलब जो बहुत सारी घटनाक्रम बताए गए उसमें समझ में ये आता है कि भारत सरकार को बहुत ज़्यादा कन्विंस नहीं हो रहा था कि हाँ ठीक है, सिर्फ इस काम के लिए जो है हम एक इतनी बड़ी डील करें। और भारत का अपना जो इंडिजिनस ड्रोन प्रोग्राम है वो चल ही रहा था। तो फिर बात यहाँ आके रुकी कि जो बाइडन प्रशासन है उन्होंने अफगानिस्तान से विड्रॉ कर लिया। अब अफगानिस्तान से विड्रॉ किया तो पाकिस्तान का जो एजेंडा था वो ये था कि अफगानिस्तान में जो है तालिबान को हम बैठा देंगे तो तालिबान जो है वो हमारे अपने लोग हैं और इस तरीके से काबुल पर हमारा शासन रहेगा और वहाँ से जिनको हम चाहेंगे वो वहाँ ऑपरेट नहीं कर पाएँगे। और भारत ही उसका एक निशाना था कि भारत वहाँ पे ऑपरेट नहीं कर पाएगा। ये एक उनका एजेंडा पूरा हो जाता। और दूसरा ये रहता कि भाई जैसे अब तालिबान शासन में आ गया है तो उनको मैनेज करने के नाम पर जो है वो वेस्ट से और अमेरिका से जो है पैसा उगाते रहते। तो कहीं हद तक जो है उनका एजेंडा सफल होता दिख रहा था, क्योंकि अमेरिका ने जो है ये बात चलनी शुरू हुई मीडिया में कि अमेरिका ने जो है ये एक सैनिक अड्डा मांगा है ताकि उनके ड्रोन जो हैं वो उड़ान भरें और अफगानिस्तान एयरबेस एयर स्पेस में जाएँ और वहाँ पर जो है सर्वेलेंस करके वापस लौट के आएँ। इसके लिए पाकिस्तानी जो है एक सैनिक अड्डा जो है वो देने की बात हुई, मैंने प्रस्ताव अमेरिका की तरफ से आया। चूँकि कतर और यूएई से जो है उड़ान भर करके अफगानिस्तान तक जाना जो है उनको दूर पड़ रहा था और ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा था। तो उस समय चूँकि इमरान खान की सरकार थी और इमरान खान जो है वो ये समझते थे कि अगर उन्होंने अपना सैनिक अड्डा दे दिया तो फिर तालिबान की तरफ से जो है ये माना जाएगा कि एक एक हॉस्टाइल एक्ट माना जाएगा, यानी कि एक दुश्मनी का व्यवहार समझा जाएगा और हो सकता है कि जो है पीटीआई के वर्कर्स पर या सरकारों पर जो है वो हमले बढ़ जाएँ और जो स्थिरता के साथ शासन करना चाह रहे हैं इमरान खान, वो उसमें कहीं बाधा आ जाएगी। तो इसलिए उन्होंने जो है इसको मना कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, हमको सैनिक अड्डे देने की स्थिति में नहीं है। और लेकिन उन्होंने जामा पहनाया कि हम नेशनलिस्ट हैं, हम राष्ट्रवादी हैं और इसलिए जो है हम सैनिक अड्डे नहीं देना चाह रहे हैं और अमेरिका हमसे ज़बरदस्ती कर रहा है और हम इसको नहीं मानेंगे और ऐसी वैसी बात हो गई। तो अब अमेरिका को तो नज़र रखनी थी वहाँ पर। तो फिर बात आई कि और कहाँ आसपास कहाँ हो सकता है। तो फिर कहा गया कि भारत भारत अगर सैनिक अड्डे देने को तैयार हो जाए तो वहाँ पे हो सकता है क्योंकि यहाँ से बहुत दूर नहीं है। और इस ड्रोन की क्षमता जो है वो तकरीबन 36 से 40 घंटे बताए जाते हैं और चालीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर उड़ता है तो इसलिए कोई बहुत ज़्यादा बाधा वाली बात नहीं है। रिकॉनेसेंस के लिए कम से कम जो है अगर भारत में सैनिक अड्डे मिल जाते तो काम हो जाता। अब भारत का ये कहना था कि भाई सैनिक अड्डे देने की तो कोई कोई प्रश्न ही नहीं उठता है है ना? क्योंकि हमारे देश में जो है ये तो मतलब जो जो मतलब जो जो राजनीतिक दल जो हैं बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड रहे होंगे, उन्होंने भी अपने शासनकाल में ये काम नहीं किया है। तो सैनिक अड्डे देने की बात तो नहीं है है ना? लॉजिस्टिक्स अग्रीमेंट है हमारा, आपके यहाँ से कोई अगर लड़ाकू जहाज़ यहाँ आता है तो उसके रसद, उसको ईंधन देने का काम तो हम कर से, कर सकते हैं। हमारे यहाँ से कोई जाएगा तो आप उसको रसद दे दीजिए, ईंधन दे दीजिए, लेकिन परमानेंट एक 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 एयरबेस आपको दे देना या ये सब जो है काम हमारे यहाँ होता नहीं है और ये पॉलिटिकल सुसाइड वाला काम होगा और इस तरह की बातों का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। पब्लिक ओपिनियन बिल्कुल अगेंस्ट हो जाएगी। तो फिर ये बात भी गई। तब सवाल उठा कि अब कैसे किया जाए, क्योंकि बहुत बड़ा एक इलाका है। अच्छा अमेरिका के साथ और भी समस्या ये हो रही थी बाइडन के साथ कि एक तो चीन आक्रामक हो रहा था ईरान, नॉर्थ कोरिया जैसे देश भी आक्रामक हो रहे थे, इसराइल जो है लगातार दबाव बना रहा था कि भैया न्यूक्लियर डील जो आपने ईरान के साथ की है उसको दोबारा रिवाइव नहीं करना है। आ, उसके अलावा जो है आपका रूस के साथ समस्या बढ़ती ही जा रही थी। इसके अलावा अमेरिका के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी बहुत सारी समस्याएँ हो रही थी। ट्रंप और ट्रंप जैसे लोग जो हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही थी। तो इसलिए डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी बहुत ज़्यादा फ्रैक्चर्स दिखाई पड़ने लगे थे। तो इन सारी समस्याओं को देखते हुए जो है और जापान और ताइवान और और साउथ कोरिया जैसे देश भी जो है वो भी कह रहे थे कि भाई आप, आप हम आपने हमने आपके साथ अलायंस किया हुआ है। और अब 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 जब चीन आक्रामक हो गया है तो हमारी सुरक्षा जो है वो आपकी ज़िम्मेदारी है, वो आपको देखना है। और आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर बहुत गलत संदेश जाएगा और आपकी सत्ता जो है चली जाएगी। तो अब अमेरिका बहुत ज़्यादा परेशान हाल और उसने कहा कि हमको कोई ना कोई स्तंभ चाहिए जो कि हमारे हमारे काम को जो है साझा करे, है ना? और उसकी शर्तें कुछ भी हों, लेकिन ये काम जो है साझा होना ज़रूरी है क्योंकि हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर दबाव आ गया है, बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर काम बढ़ गया है। और काम ठीक ढंग से करने के लिए हमको एक साथी की ज़रूरत है। तो भारत ही वो साथी हो सकता था। तो फिर वो बात हुई कि भाई अब ठीक है, वो तो ड्रोन, वो ड्रोन के लिए सैनिक अड्डे देने को तैयार नहीं है तो अब और क्या बात हो सकती है? तो उन्होंने कहा कि देखिए, आपकी भी समस्याएँ बढ़ रही हैं।
मतलब जो चीन के साथ आपका टकराव बढ़ गया है और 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 पाकिस्तान के साथ टकराव तो है ही। इसके अलावा आपको जो इंडियन ओशन रीजन है वहाँ भी नज़र रखनी है। तो इसके लिए आपको जो है हमारे ये ड्रोन्स खरीद लेने चाहिए। खरीदने से जो है आप ऑपरेट कीजिए और इंटेलिजेंस शेयरिंग हम लोग करते ही हैं, करेंगे। तो फिर भारत ने जो है यहाँ से जो है अपने डील को जो है उसमें चीनी डालना शुरू किया कि कैसे जो है डील को और बेहतर बनाया जा सकता है। तो ये बात हुई कि भाई ठीक है, ये बात तो आपकी ठीक है, हमको अच्छी लग रही है है ना, और हमारी थोड़ी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। अगर आप आर्म्ड ड्रोन देने को तैयार हैं तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, क्योंकि हमारा हमारा जो अपना जो इंडिजिनस जो देसी प्रोग्राम है ये कुछ देरी से चल रहा है। तो इस बीच में जो है जो गैप है उसको हम फिलअप कर कर पाएँगे और ये अच्छी अच्छा प्रस्ताव है। लेकिन ये प्रस्ताव मतलब आपके यहाँ तो ट्रंप राष्ट्रपति रहते हैं तो कुछ और रवैया रहता है और आप जब राष्ट्रपति बनेंगे तो कुछ और रवैया रहेगा, तो ये तो स्वीकार्य नहीं है हमको, है ना। तो कोई ऐसा रास्ता निकालिए, आपके यहाँ कोई भी उठ करके जो है मंजन करने के पहले पाबंदी लगा देता है। तुर्की के तुर्की तुर्की के ऊपर आपने पाबंदी लगा रखी है, आपने सऊदी अरब को धमकी देते रहते हैं, तो ये ऐसा कब तक चलेगा? हम आपसे कुछ खरीद लें और हमारे जो है फोर्सेस जब उसको ऑपरेट करने पर आए तो फिर आप कहें कि नहीं ये पाबंदी वो पाबंदी, ये सब नहीं चलेगा। तो आप कुछ ऐसा बताइए कि पाबंदी वाले जो हमारी चिंताएँ हैं उससे हम अलग हो सकें। तो उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, ये बात आपकी सही है, तो ऐसा करते हैं कि आपको हम अपने इस ड्रोन के ग्लोबल सप्लाई चेन में जोड़ लेते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये ड्रोन अगर कहीं भी दुनिया में बिकता है तो उसका कुछ हिस्सा जो है वो आपके यहाँ बनेगा और आप ही सप्लाई करेंगे और तभी जो है वो मतलब वो ड्रोन कंप्लीट होकर के और दुनिया में कहीं बिकने जाएगा। तो इससे होगा ये कि चूँकि ग्लोबल सप्लाई चेन में आप जुड़े हुए हैं तो हम आप पर निर्भर रहेंगे, कहीं भी अगर आपूर्ति करनी है इसकी तो, और आप पर निर्भर रहेंगे और ग्लोबल सप्लाई चेन में हम आपको जोड़ कर रखेंगे तो जाहिर सी बात है कि हमको अगर आप पर पाबंदी लगा करके आपको शिफ्ट करना होगा तो हमको काफ़ी समय लग जाएगा। इस बीच में आपका आप तैयारी कर सकते हैं अपनी। <clears throat> तो उन्होंने कहा, भारत सरकार ने कहा कि ठीक है, ये तो अच्छा अच्छा प्रस्ताव है। और मेरे ख्याल से जो लैंडिंग गियर से लैंडिंग गियर और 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 कुछ इस तरह के जो सिस्टम्स हैं वो जो हैं अब भारत में बनेंगे इस ड्रोन के, ऐसी कुछ तैयारी अभी चल रही है। ये एक बात हो गई। फिर जो है अमेरिका ने यह भी कहा कि जो इसका मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरहॉल है, जो एमआरओ फैसिलिटी बोलते हैं, एमआरओ फैसिलिटी भी जो है वो आप ही के यहाँ हम रख देते हैं। हमारे भी जो ड्रोन रहेंगे उनके भी एमआरओ जो है वो आप ही के यहाँ होगा, जो इस रीजन में ऑपरेट कर रहे हैं उनका भी एमआरओ आप ही के यहाँ हो जाएगा, आप ही के देश में। और इससे होगा ये कि एक बार आप खरीद करेंगे तो आपको दोबारा जो है हमसे बोलने, हमसे मतलब हम पर निर्भरता की ज़रूरत नहीं रहेगी, डे टू डे ऑपरेशन आप खुद ही मैनेज करेंगे। तो ये जो दोनों बातें हुई, इससे जो है इस डील में बहुत शक्कर पड़ गया। अब कैसे? अब इस तरह समझिए कि अगर भारत जो है, जो सुनने में आ रहा है कि 18 से 24 के बीच में ऐसे ड्रोन्स की संख्या वो लेने वाला है और उसमें जो है जो उसके पार्ट पुर्जे हैं, उसके कुछ पार्ट पुर्जे जो महत्वपूर्ण हैं, वो वो भारत में ही बनेंगे। और इसके अलावा जो है एमआरओ फैसिलिटी भारत में होगी, इसके जो मेंटेनेंस और रिपेयर वगैरह की जो बात है, वो भी भारत में होगा। अब जो भारत की क्षमता है, उस, या जो भारत का जो पॉस्चर है, वो कैसे उन्नत हो जाता है? वो ऐसे हो जाता है क्योंकि अब जो है, ये लंबी दूरी का एक ड्रोन है तो यहाँ से लेकर के पश्चिम एशिया और यहाँ से लेकर पूरे आसियान के दस देश, इतनी दूरी तक जो है रिकॉनेसेंस और स्पाइंग और जो जानकारी जुटाने की बात है, ये भारत अपने दम पे कर पाएगा। और इन सारे देशों को अगर जानकारी मुहैया कराना शुरू करता है, चूँकि अगर वो 18 से 24 हो सकते हैं, कल को फॉलो ऑन ऑर्डर भी हो सकता है, ये आमतौर से रहता ही है कॉन्ट्रैक्ट में कि अगर हमको चीज़ पसंद आई तो हम फॉलो ऑन ऑर्डर भी देंगे, मतलब इसके अलावा हम एक दूसरी खेप का भी ऑर्डर हम दे सकते हैं और वो हमको इसी शर्तों पर चाहिए, है ना। तो संबंध हमारे मजबूत होंगे आसियान देशों से भी और पश्चिम एशिया से भी कि भाई भारत के पास वो इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस की क्षमता है और भारत के पास वो ड्रोन्स हैं जो कि यहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं, बड़ी संख्या में ऑपरेट कर रहे हैं। तो इससे जो है होगा ये कि हमारा जो है अलायंस, जो दिल्ली का जो अलायंस है वो मजबूत होगा आसपास के देशों में, है ना। हम उनको इंटेलिजेंस मुहैया करा पाएँगे तो वो हम पर निर्भर होंगे और हमारी बात को मानेंगे और हमारे जो रणनीतिक गठबंधन है, जो स्ट्रेटेजिक अलायंस है, वो हमारा बनेगा, भारत का, दिल्ली का। तो इस तरह से जो है ये डील बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि आप धीरे से जो है अपने अपने सवाल, अपनी चिंताओं को आप सामने रखते हैं और दोनों की ज़रूरत है, उनको बेचने की ज़रूरत है, हमको खरीदने की ज़रूरत है, उनको इंटेलिजेंस चाहिए इस, इस इलाके से, हमको भी इंटेलिजेंस चाहिए इस इलाके से, लेकिन उनको यहाँ पे एक अड्डा नहीं मिल पा रहा है, सैनिक अड्डा, हम उनको सैनिक अड्डा दे नहीं, दे नहीं सकते हैं, तो हम कहेंगे कि हम ही उसको ऑपरेट करेंगे और आपको जो भी जानकारी चाहिए होगी हम, हम शेयरिंग करते ही हैं, वैसे भी हम करते हैं, तो आगे भी इस मामले में कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। इसमें जो महत्वपूर्ण बात है वो ये भी है कि भारत जो है 2020 से ही जो है जब चीन, चीन के साथ तनाव बढ़ा तो पहले उसने लीज पर जो है दो एम क्यू नाइन्स को जो है ले करके और दक्षिण भारत से उसने जो इंडियन ओशन रीजन है वहाँ पे ऑपरेट करना शुरू किया लीज पर लेकर के। तो लीज की एक अवधि रहती है, इस इतने अवधि में जो है आप लीज पर उसको लेकर के ऑपरेट करके आप पहले देख लीजिए, संतुष्ट हो लीजिए कि आपको काम का चीज़ है कि नहीं है, है ना। तो उसके बाद जब वो संतुष्ट हुए, उसके बाद में नेवी का जो है बहुत ज़्यादा दबाव था कि इस प्लेटफॉर्म को जो है भारत को ले लेना चाहिए और इससे त्वरित में जो है हमारे हम, हम अगले दस साल के लिए हम काफ़ी अपने जानकारी जुटाना वगैरह, अपने अलायंस बनाना, ये हमको काफ़ी मदद मिलेगी। तो ये कहानी है और मुझे लगता है कि जो है कैसे किसी डील में ज़्यादा चाशनी डाला जा सकता है, कैसे उसको मीठा किया जा सकता है, इसका एक भारत ने अच्छा उदाहरण दिया है वर्तमान मोदी सरकार ने।